देशी खबरा के लिए थी चैनल ना अभी तक सब्सक्राइब नहीं करें तो सब्सक्राइब जुरूर कर लिए जो सब्सक्राइब बेटन है यो दबाओ और इक पास में जो घंटी सी है या भी दबालो ताकि जो भी नेक्स यूडियोड लगो भी को नोटिफिकेशन तुरंत मिल जागो बात करां कि काफी और भी यूवा ही जुबाओं भी आपा बातचित कर सेंब पूछ सें कि बही जो आनालो जो 26 दनीवरी पर है भी किसान अंदोलन पर बांको के सयोग है और के बांको समर्थन है हाजी थारू परीचे है जो आपना दर्सकान करवा तो मेरा नाम पुजा जनलू है और मैं अभी फाइनल में पढ़ती हूं और वरतमान में मुरार का कोलेज है उसकी वाइस प्रस्टेट हो और अभी फिलाल मैं खिल भारते किसान समा में काम कर रहे हूं तो जो के देखां कि थे भी जो जाके गाउं टू गाउं जो लोगां संप्रक कर रह हैं और अभी 23 जनवरी को आने वाले 23 जनवरी को हम गाउं में मीटिंग मगेर कर रहे हैं सबी किसान भाई लोग जो माता पिता बुजरग है मेरी माता यह बहने हैं वो सभी उन टेक्टर टॉलियों के साथ वहां पे सांजापूर बोर्डर पर दिल्ली की तरफ कूच और भार तेक कर्शी परदान देश है और इसमें 70% लोग किसानी करते हैं अगर किसानी नहीं बचेगी तो देश भी नहीं बचेगा देश बरबाद हो जाएगा तो जो जा के जी भी गाओं में जाओ बठे थे जो बात करा मोशली महीला या फिर जो लड़कें अगर बात करो तो के रिस्पोंस में बखवा रहेंगे और आपके साथ मजबूति के साथ खड़े रहेंगे कंदे से कंदा मिला कर वो अच्छी तरीके से बोल रहें कि हम जरूर चलेंगे और उन्हें मैंने जो तीन सरकार ने मोधिस सरकार ने तीन काले कानुन द्यदेश लागू किये हैं उनके खिलाफ मैंने उनके बारे में अच्छी विस्तार से बताया समझाया तो उनके समझ में आया कि हम 70% किसानी पर डिपेंड हैं अगर यह हमारा किसान जमीन चीनने का प्रियास किया है और एक बूमी बंदोबस्त मुल्यासवसन दिन्यम है उसके द्वारा हमारी मंडी चीनने का प्रियास किया है और तीसरा आवशिक वस्तों दिन्यम जिसमें सरकार ने जो हमारे जो आवशिक वस्तों हैं पर टेक्स लगाने का प्रियास किया तो यह तीन काले कानून है जब तक मोधी सरकार इन तीन काले कानूनों को वापिस नहीं लेगी तब तक हम जो टिकरी बोर्डर, सिंदू बोर्डर, साथ जापूर बोर्डर और जो अलग-अलग बोर्डर हैं उन पर लोग है न वहापे बैठे रहेंगे सडकों पर और हमारे अंदुलांजारी दो मैने से लोग इस कडाके की संदी में ठंड में बैठे वे हैं सरकार को थोड़ी बहुतों सरम करनी चाहिए कि वही दिन रात आये दिन किसान सडकों पर मर रहा है उस मोधी सरकार वो किसानों को पता नहीं क्या-क्या माउवादी बताती है खालिस्तानी अब भी बोलरी है कि जो कानुन जो पासक्राजर ही अभी बतायों की जो पहलो जो करसी कानुन थे बतायों है कि बीखे उपर अगर कोंटरिक्ट फार्मिंग लिगा अगर है तो विकमान किसाना की जमीन पर कोई फरक सान की रहे गई लेकिन बिख बाद में वी यह चीज क्य द्वारा जो private company है वो किसानों से मतलब फसल करीदेंगी और मन मानी करेंगी तो आज बहुत सी डेरी आपने काम करें आज बहुत सी आपने दूद की डेरी जो काम करें बेभी साइद प्राइवेट ही लेकिन बकदे आके पसू अगे रहे ही बापर यह चीज़ को देखा तो आपा यह बात यह क्या सरकार यह जो कानूंदेर सोटे उद्योंग ना वो कंपनियों में नहीं है बड़े बड़े उद्योंग आएंगे और कल को पता नहीं इतनी बड़ी समस्या पैदा हो जाएगी तो किसान क्या करेगा किस जो बड़े बड़े मोदी सरकार है जो कोई अडानी अंबानी हो वो किसान का खेत में जो पैदा हुआ जो अन है वो खाकर जिंदा रह रहे हैं सोना खाकर जिंदा पर बाओ जरूर पड़ेगा क्योंकि कल को यह समस्या पैदा हो जाएगी कि भी सरकार है वो ऐसे करशी कदादेश लेकि आई है और जो बड़ी-बड़ी कमपनिया है वो किसानों को मनमानी रेट देगी और इसे किसानों को लाब होगा या फाइदा होग अन्नी होगी हो तो आपको भी पता है यह तो सब्सक्राइब दिख रही है कि लगबग जो अंदोलन है विकमान आपने गावाँ या फिर आपने जो महिला ही आपने लड़की ही आपने जूबां को कतो कि सयोग रहो आको फूल सयोग रहो पिस सो परसेंट बाको सयोग रहो क्यार बखाळा तो यह जमीन तो कुछ की किसाडा की तो हुँआ है तो किसान सारी राइट नुकर रहोंगे अनुकरे बहुँकर रहोंगे बगद को जमीन नहीं राँओ शोड़ रहा के हनओ आपना यह सब्सक्राइब यह रखना पर लिजान को लिजान को दिए ले खड़ारों आगे तो खुछ नहीं और भी जो यूँँ आप बादचीत कर सेंब पूछ से कि भाई आनलो जो 26 तारिक ने है बिन आपना गावाम इस पेसली जो देखा आपना जिला की बात कर लाएं तो भी आपना जिलाम के प्रियास ही जो किशाना का या फिर जो जवाना का ही जो जो गरें देखो भाईया इसमें क्या है कि थोड़ सा जाग रूकता का और अंद्बक्ति का परवावाज भी है जैसे कि आज का यूथ सोचल मीडिया के अंदर जो दरम या जात्ती का जाहर गोला जा रहा है साम को हम जब खाना खाकर रजाई के अंदर बेढ़ते हैं तो कोई भी चैनल लगा लो आप टीवी का उस पर ज्यादा तर या तो कोई मेरे भी कई साथी उस जैर के अंदर आ चुके हैं उन साथियों को मैं यही करना चाहूंगा कि संपर्दा एक जैर से उपर उठकर और अपनी तरक सक्ति के आदार पर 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 तेक चीज का मन थन करके और फिर इस आंदोलन को देखे और वेसी ऐसी कोई बात भी नहीं है आज हम हमारे 76 मलसी सर की बात करें तो यहां पर तो 70% युवा इस आंदोलन के पक्स में है मैं इस चीज का उधारन हूँ मेरे जो भी 7-8 साल के कोलेज के जो फ्रेंड है हमारे संग्ठन हमारे सरकिल के जो फ्रेंड है खास करकि इस मलसी सर तहसित में बुजूर्गों से ज़दा युवाओ की भूमी का इस आंदोलन में यह हमारे लिए गर्व की बात है तो जो यह आंदोलन चाल रहे हो है कि आपने किसाना ने फिर गावम जो सपोर्ट करने के लिए जो बड़ा नेता ही या बड़ा संगठना की बात करने तो भांको भी के सयोग या समर्थन मिल रहे है ने बड़ा नेता जाएं कोंग्रेस का मानलों चाहिए बेज़ेपी का मानलों दुन्नों तरफ न उट्टे लहीं कोंग्रेस तो आचारी है कि जू मोदी सरकार जुखकागी तो वोट बैंक आपना का निखिसक जैसी लेकिन आचीज गणा दिन साले नाली कोने वोटर भी च जनता ही तो यह करेगी कुण सुने तो कितिक भूमे का कमाइम है या अन्दोलन मा आना टाइम मा जवाब देदेगी तो थारे द्वारा जो गावाम जाके या फिर जो लोगान थे भी समझा रहे हुए या जा रहे हो गावाम बिलकुल ती मारी आटीम है किसान सबागी आप सब्सक्राइब करें तो के समझा रहे हैं और खास बात इसमें यह है कि जो विजेपी का वोटर है वो भी या तो साइलेंट है इस आंदोलन में या कहीं न कहीं वो किसान आंदोलन को समर्थन कर रहा है और मैं तो राजनितिक समझ से उपर उठकर ये तमाम लोगों कहना चा में राजनितिक आने नहीं नहीं चाहिए बीच में और जो भी हमारी समझ उसके इसाब से इस आंदोलन में कूदना चाहिए क्योंकि जब हम छोटी से छोटी माचीस या बड़ी से बड़ी कोई भी वस्तू खरीदते हैं तो उस पर MRP लिखा हुआ होता है उसी तरीके से अन सरकार है लेकिन कॉंग्रेस के सारकार की भी बात करा तो कि MSP अपन मिं दी जारी है नहीं यह कंदर का माम लाब है यहimyस्पी निरदारीट केंदर की करेगा केंदर एक लाइन मैं यह लिख लेदैक lending कि जाती है इस से कम रुपए में जो भी एनाज़ करेदेगा उस पर कांग्रेश की सरकार की बात करां तो मैं तो आज चीज घूँत आने के बल्ली कोंग्रेश सरकार भी को निए जहां पीछे हर मन सबसीडिया आया करती किसाना की सोड़ा से रुपया मतलब 10-12,000 रुपया साल का सूट आया करती बिजली बिला कमाइम बाच उट अटा दी कोंग में इद्गरा में तो के उकेंदर है निपटले अभी का बाद में कांग्रेश सरकार के खिलाब भी मजबूत होगी किसाना लामबद करकी आगा खिलाब भी लड़ाई लड़ांगा जी अब धारो प्रीचे मेरा नाम है अर्विंद कड़वार किसान सभा मर्सी सर में काम करत में तो नहीं को खिलाएं और जो लोगां जाके गावां हम समझा रहीं कि जैदा अज्यादा है जो किसान अंदोलन जो काल रहे है बिन बे आपको संभरतार दी और विचे जो यह जो आन्दोलन के इन preparat कि खिलाब जो जो दिली सरकार प्राइब करने हैं और जो बिलां की बात करें अगर बिजली का बिल ही जो बढ़के आ रहे ही तो बांक लेबी संगरसांका दोरा करें जागो वीडियो के बाराम थारत जो भी वीचार ही जरूर थे कमेंट बॉक्स में लिके बताओ देशी खबरां के लिए है जो खबर लोग चैनल ने थे सब्सक्राइब जुरूर कर लो सब्सक्राइब करने के लिए जो सब्सक्राइब बटन है यो दबाओ और इक पास में जो घंटी सी है या भी दबालो ताकि जो भी नेक्स्ट वीडियो डेला भी को नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए जोंजनु जे राजस्तान जेहिंड है।